So guys welcome back to micro classes. हमारी मेरठ यूनिवर्सिटी और सहारनपुर यूनिवर्सिटी की BEd की क्लासेस चल रही हैं। आज का हमारा सब्जेक्ट है philosophy, philosophical sociological perspective of education, मतलब शिक्षा के दार्शनिक तथा समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य है। मेरठ यूनिवर्सिटी और सहारनपुर यूनिवर्सिटी जो हमारी Shakhumbhari university होती है उसकी ये क्लासेस थी। ये आज की लास्ट क्लास है, तैंतीसवीं क्लास जो हमारी रेगुलर क्लासेस चल रही हैं फिलोसफी की, ये लास्ट क्लास है। आज हम एक शॉर्ट क्वेश्चन कवर करने वाले हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, छः सात बार आपके BEd के एग्जाम में आ चुका है। tyohar kise kahate hai, tyohar ka kya arth hota hai, क्या महत्व होते हैं या क्या विशेषताएं होती हैं त्योहार की, फेस्टिवल्स जिसे हम बोलते हैं। ये हमारा शॉर्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले त्योहार की अर्थ की बात कर लेते हैं हम। जो त्योहार का अर्थ होता है, फेस्टिवल्स होते क्या हैं, tyohar क्या होता है। किसी भी एक विशेष समुदाय, धर्म या जाति के व्यक्तियों के द्वारा एक मनाया जाने वाला पर्व, जिसमें वे सभी व्यक्ति एक दूसरे के साथ मिलते हैं, खुशियां बांटते हैं, एक दूसरे के साथ मिलकर जो हमारे धार्मिक परंपराएं होती हैं, कुछ परंपराओं का आयोजन करते हैं, उन्हें निभाते हैं, तो वो जो पर्व होता है उसे हम त्योहार कहते हैं। इसके बारे में हल्का सा जान लेते हैं हम। tyohar क्या होता है। tyohar एक ऐसा आयोजन होता है जो आमतौर पर किसी समुदाय द्वारा मनाया जाता है, जो कि उस समुदाय के धर्म या संस्कृति के कुछ विशिष्ट पहलू से संबंधित होता है तथा उस पर केंद्रित होता है। इस दिन समुदाय के लोग आपस में मिलते हैं, खुशी बांटते हैं आपस में और कुछ निश्चित रस्मों को निभाते हैं। tyohar क्या होता है, किसी एक विशेष समुदाय मना द्वारा किसी दिन मनाए जाने वाला एक पर्व होता है, जिस दिन उस समुदाय के लोग आपस में मिलते हैं, कुछ निश्चित रस्मों को निभाते हैं और एक दूसरे के साथ खुशियां बांटते हैं। उस दिन अपने काम, कुछ दिन अपना जो दैनिक काम होता है उस दिन में वो काम नहीं करते, एक दूसरे के साथ मिलते हैं, खुशियां वगैरह बांटते हैं। अतः किसी समाज के सभी लोगों द्वारा प्रतिवर्ष किसी निश्चित तिथि को मनाया जाने वाला कोई धार्मिक या सांस्कृतिक उत्सव त्योहार कहलाता है। त्योहार को अक्सर हम स्थानीय अवकाश या फिर राष्ट्रीय अवकाश या फिर मेले के रूप में चिन्हित कर देते हैं। त्योहार पर या तो स्थानीय अवकाश रहेगा, राष्ट्रीय अवकाश रहेगा या फिर मेला वगैरह लगा देते हैं हम, दंगल वगैरह इस तरह की चीज़ें कर देते हैं हम, इन चीज़ों के रूप में हम चिन्हित कर देते हैं। त्योहारों को पर्व कहकर भी पुकारा जाता है। ये त्योहार का अर्थ था। I hope अब आप समझ पाए होंगे क्या होता है। किसी भी जाति, सम, समाज, समुदाय के लोगों द्वारा एक निश्चित तिथि को प्रतिवर्ष मनाए जाने वाला एक ऐसा पर्व या फिर एक ऐसा आयोजन है जिस दिन सभी लोग एक दूसरे के साथ मिलते हैं, खुशियां बांटते हैं, अपना दैनिक काम छोड़ते हैं और कुछ निश्चित रस्मों और परंपराओं को निभाते हैं जो उस दिन की जाती हैं। तो वो जो पर्व होता है, वो जो आयोजन होता है, उसे हम त्योहार कहते हैं। उस दिन सब व्यक्ति क्या करते हैं, अपना सजावट वगैरह करते हैं, घर की सफाई वगैरह करते हैं, एक दूसरे के साथ मिलते हैं, डांस वगैरह करते हैं, खाते पीते हैं, खाना बनाते हैं, मतलब मस्ती वगैरह करते हैं, अपना मनोरंजन करते हैं।
कुछ भारतीय प्रमुख त्योहारों की बात की जाए तो दीपावली, होली, दशहरा, रक्षाबंधन, वैसाखी, ईद आदि भारतीय कुछ प्रमुख त्योहार हैं। अब त्योहारों की विशेषता या फिर त्योहारों के महत्व की बात कर लेते हैं। ये शॉर्ट क्वेश्चन में आता है, लॉन्ग में नहीं आता। आठ हेडिंग मैंने ली हुई है, दो पेज आपको भरने हैं, कैसे ही आप भर दीजिए वो आपका काम है। विशेषता या महत्व लिखकर आप आठ पॉइंट लिख दीजिए, इस तरह से ये पॉइंट है और पॉइंट बनाकर लिख दीजिए। दो पेज भरने होंगे शॉर्ट क्वेश्चन में आपको बीएड एग्जाम में, ये आठ पॉइंट है। या फिर इनमें से पाँच छः हेडिंग कोई लेकर आप हेडिंग बनाकर भी लिख सकते हैं शॉर्ट क्वेश्चन में, जैसे आपकी मर्जी वैसे आप लिख सकते हैं। अब हम त्योहारों की विशेषता हुए महत्व की बात करते हैं। ये हमारी आठ हेडिंग है, इनको एक एक करके हम एक्सप्लेन करते हैं। सबसे पहली हेडिंग है हमारी सामाजिक गुणों का विकास। त्योहार हमारे अंदर सामाजिक गुणों का विकास करता है, बालकों का सामाजिक विकास करता है, क्योंकि त्योहार समाज में मनाया जाता है, बालक सामाजिक क्रियाओं में लिप्त होते हैं उस दिन, इस वजह से सामाजिक गुणों का विकास होता है त्योहारों के द्वारा बच्चों में। सभी पर्वों, त्योहारों को हम पर्व भी बोलते हैं, सभी पर्वों का उद्देश्य मानव कल्याण करना होता है। भारतीय त्योहार आपसी प्रेम एवं एकता का प्रतीक माने जाते हैं। ये हमें सभी मतभेदों को भुलाकर एक दूसरे को गले लगाने की प्रेरणा प्रदान करते हैं। इन पवित्र पर्वों के अवसर पर हमें ईर्ष्या, द्वेष, कलह आदि बुराइयों को दूर करने का आत्मबल मिलता है। पर्व सामाजिक समन्वय को मजबूत करते हैं। भारतीय पर्व बुराई, बुराई पर अच्छाई के प्रतीक हैं। ये हमें अन्याय, शोषण और अत्याचार के विरुद्ध आवाज उठाने के लिए प्रेरित करते हैं। त्योहार के सूत्र हम मतलब त्योहार हमें संगठन व एकता का पाठ पढ़ाते हैं। इस प्रकार त्योहार हमारा सामाजिक विकास करते हैं। नेक्स्ट हो जाता है व्यक्ति, व्यक्तित्व का विकास। हमारा व्यक्तिगत विकास भी करते हैं त्योहार। त्योहार सभी धर्मों के त्योहार हमें प्रसन्न रहने की प्रेरणा देते हैं। हमारे महान पुरुष जिनके नाम पर कोई त्योहार या पर्व का आयोजन किया जाता है, वे साहस, शौर्य, वीरता, निडरता और निर्भीकता के प्रतीक होते हैं। इससे अपने व्यक्तित्व पर, इससे हमारे व्यक्तित्व पर उन जो महान व्यक्ति थे उनका प्रभाव पड़ता है। इनके जीवन से हमें क्षमा, करुणा, सफलता, सरलता आदि गुण सीखने को मिलते हैं। सभी उत्सव हमें पशु पक्षियों आदि पर दया करने का भाव सिखाते हैं। इस प्रकार ये हमारे व्यक्तित्व का विकास करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है नीरसता तथा मानसिक तनाव से छुटकारा। त्योहार हमें, हमारा जो मानसिक तनाव होता है, दैनिक काम करते हैं हम, रोजाना ऑफिस वगैरह में जाते हैं तो मानसिक तनाव होता है, उससे भी छुटकारा दिलाने में मदद करते हैं। त्योहार हमारे जीवन में त्योहारों का बहुत अधिक महत्व है। त्योहार हमारे जीवन की रिक्तता अर्थात शून्यता को खुशहाली से भर देते हैं। विभिन्न त्योहारों को मनाने से मानव की सरलता, उत्साह, उल्लास तथा आनंद में वृद्धि होती है मानव के जीवन में। उमंग से भरपूर त्योहार जीवन में ताजगी प्रदान करते हैं, जिससे मानसिक तनाव कम होता है। उत्सव लोगों को सहयोग, उदारता आदि सामाजिक गुणों से जागृत करते हैं। इससे उल्लास तथा उत्साह का संचार होता है उनमें और नीरसता को दूर करने में सहायक होते हैं त्योहार।
राष्ट्रीय एकता के प्रतीक होते हैं त्योहार, क्योंकि त्योहार के नाम पर हम सभी व्यक्ति एकजुट हो जाते हैं, तो राष्ट्र के नाम पर हम, हमारे अंदर एकता की भावना बन जाती है। भारत में धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, स्थानीय, जातिगत और राष्ट्रीय जैसे अनेक प्रकार के त्योहार मनाए जाते हैं। ये सभी त्योहार अपनी विचारधारा एवं मूल्यों से संपूर्ण राष्ट्र को एक धागे में पिरोकर रखते हैं। इन पर्वों का सीधा संबंध भारतीय संस्कृति से होता है। विभिन्न प्रकार की समस्याओं एवं आपदाओं पर त्योहार हमें संगठित करते हैं और समस्याओं का निवारण करने में सहयोग करते हैं। त्योहार हमें जाति धर्म से ऊपर उठकर देश की संस्कृति से जोड़ते हैं। इन पर्वों की मान्यता से हमें त्याग और साहस का परिचय मिलता है, जो देश के लिए बलिदान देने के लिए हमें प्रेरित करते हैं। मनोरंजन में सहायक त्योहार के द्वारा हम अपना मनोरंजन भी करते हैं। देश के दूर दराज के भाग में आज मीडिया का अभाव है। आर्थिक विषमता और सामाजिक कारणों से वहाँ तक अभी मनोरंजन के साधन जो पूरी तरह से सुलभ नहीं हो पाए हैं। ऐसे में त्योहारों का आयोजन ही उनके लिए आमोद प्रमोद और मनोरंजन का एक साधन होता है। त्योहारों के अवसर पर परिवार के सभी सदस्य एक साथ बैठकर हंसी मजाक करते हैं। मनोरंजन के लिए कई पर्वों के समय खेल प्रतियोगिता का आयोजन भी किया जाता है। मनोरंजन के लिए कई पर्वों पर खेल प्रतियोगिता का आयोजन भी किया जाता है। इसके अतिरिक्त नाटक, गीत, संगीत और विभिन्न प्रकार के सांस्कृतिक कार्यक्रमों से भी व्यक्ति अपना मन बहलाते हैं। इन पर्वों के बहाने से लोग अपने घरों की सफाई करते हैं और शॉपिंग भी करते हैं, खरीदारी भी करते हैं। इससे भी उन्हें मनोरंजन प्राप्त होता है। संस्कृति का हस्तांतरण, त्योहार हमें अपने बच्चों को अपनी संस्कृति की जानकारी देने का एक रास्ता बताते हैं। ये एक साधन होते हैं जिसके द्वारा हम अपने बच्चों को अपनी संस्कृति प्रदान कर सकते हैं। त्योहार संस्कृति के वाहक होते हैं। सभी त्योहारों का संबंध किसी न किसी पौराणिक और परंपरा से होता है, पौराणिक घटना या फिर परंपरा से होता है, जिसको इनके आयोजन से लोग जानते हैं। त्योहार परंपराओं के पोषक होते हैं और उनको पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ाते रहते हैं। सभी पर्व भारतीय दर्शन का ज्ञान कराते हैं, जिससे हमें मानवता, आध्यात्मिकता आदि की जानकारी प्राप्त होती है। इस प्रकार त्योहार हमारी संस्कृति का हस्तांतरण हस्तांतरण करते हैं। धार्मिक आस्था के सूचक, हमारे त्योहार हमारे धर्म से जुड़े हुए होते हैं, तो धार्मिक आस्था के भी सूचक होते हैं हमारे त्योहार। भारतीय संस्कृति सर्वांगीण विशालता, उदारता और सहिष्णुता की दृष्टि से अन्य संस्कृतियों की अपेक्षा विश्व में अग्र अग्रणी मानी जाती है, अग्रसर मानी जाती है। विकसित देशों के विपरीत भारतीय संस्कृति आध्यात्मिकता के मूल्यों पर आधारित है। अपने देश के बहुत से पर्व धार्मिक आस्था और विश्वास के सूचक हैं, जो किसी न किसी प्रकार की धार्मिक गतिविधियों से जुड़े हुए हैं। कई पर्वों पर उपवास भी रखा जाता है। इस प्रकार जो हमारे पर्व होते हैं धार्मिक आस्था के सूचक होते हैं और बालकों में धार्मिकता का विकास करते हैं।
पौराणिक मान्यताओं पर भी आधारित होते हैं हमारे पर्व। समस्त भारतीय पर्व किसी न किसी धार्मिक एवं पौराणिक मान्यता पर आधारित होते हैं। इनको मनाने के पीछे परंपराओं का बड़ा हाथ होता है। कई त्योहार वीरता, साहस और शौर्य की गाथाओं के प्रतीक होते हैं। इन पर्वों पर जुड़ी कथाओं को विशेष तौर पर सुना जाता है। पौराणिक धारणाओं के माध्यम से ये त्योहार हमारे मन में आत्मबल पैदा करते हैं। तो ये हमारे त्योहारों के बारे में था, आसान ही था। त्योहारों के विशेषताएं आती है तो आप विशेषता लिख देना कि ये त्योहारों की विशेषता होती है। महत्व आता है तो महत्व लिख देना, ये त्योहारों का महत्व होता है। आसान ही है, एक बार पढ़ लीजिए। त्योहार तो आप हर साल मनाते ही हैं, उनके बारे में ही आपको लिखना है। त्योहारों का अर्थ आ जाता है तो tyohar ka kya arth hota hai ये आप यहाँ से लिख सकते हैं। I hope त्योहार क्या होते हैं, क्या अर्थ होता है, उनका क्या विशेषताएं होती है, क्या उद्देश्य होते हैं, क्या लाभ होता है, वह सब आप अब समझ पाए होंगे। ये लास्ट वीडियो थी इस हमारी जो क्लास की, फिलोसफी की जो क्लास है उसकी। इसके बाद अगर फिलोसफी की कोई क्लास आएगी तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की आएगी, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन वगैरह की आ जाएगी। वीडियो आपको अच्छी लगी हो आप इसे अपने बीएड ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। बीएड की सभी सब्जेक्ट की डेली रेगुलर क्लासेज लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.